हेलो दोस्तों, मैं आरती Mindhypnottism चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करते हैं विजुलाइजेशन। विजुलाइजेशन में हम अपने किसी भी ड्रीम को बहुत जल्दी अचीव कर सकते हैं। आप इस चीज़ को मानो ना मानो, पर यह हकीकत है। और देखिए, कई लोगों को होता है कि मैडम मैं अपने ड्रीम को विजुलाइज नहीं कर पाता, तो उसको सिंपली बहुत प्यारा तरीका है, बहुत जो मैं अपने पर्सनल लाइफ में भी आ, करती हूँ। मेरा क्या होता है कि देखिए, मेरा कोई ड्रीम है तो जब अगर मैं उसको सोचने बैठूँगी तो मुझे उसको सोचने में प्रॉब्लम्स आती हैं, क्योंकि माइंड थॉट बहुत सारे आते हैं और जो स्पेशल उनके साथ तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है जो मेडिटेशन वगैरह नहीं करते, क्योंकि उनके दिमाग में हज़ारों तरीके की थॉट्स आ जाते हैं उस ड्रीम के बीच में, तो वो कई बार जाने अनजाने में हम गलत चीज़ें फिर विजुलाइज हो जाती हैं। तो सिंपल सा एक तरीका है जो बहुत ही ईजी और बहुत प्यारा तरीका है। आप क्या करें कि आपका कोई भी ड्रीम हो, कोई भी जो चाहे वो एक गाड़ी लेने का हो, चाहे कुछ भी हो, घर लेने का, जॉब का, कुछ भी, एक्स वाई जेड कोई भी ड्रीम हो, आप उसको उसके ए से लेके जेड तक के बीच में जितना भी मतलब उस चीज़ को लेके आपके सपने हैं उसको एक पेपर पे उतार दीजिए। इससे क्या आपको फ़ायदा होगा कि जब आप कोई ड्रीम को अपने लिखते हो तो आपका माइंड और आपके हाथ दोनों काम कर रहे होते हैं। तो जब आप अपने माइंड थॉट को अपने कॉपी पे उतारोगे, अपने ड्रीम को, सपने को जब लिखोगे आप, तो आपको यकीन मानेंगे कि आ, वो सपना एकदम आप उस सपने को जी रहे होगे, उस सपने को बिल्कुल लाइव जी रहे होगे। और आप जितनी बार उस ड्रीम को पढ़ोगे उतनी बार आपका बिल्कुल वही चीज़ रिपीट होगी जो आपने लिखते वक्त में जो फीलिंग आपने क्रिएट की थी। और उसको याद रखिए कि जब भी आप अपना कोई ड्रीम लिखते हो तो उस ड्रीम को कि उसको पाने के बाद आपकी खुशी क्या होगी, उस ड्रीम में अगर आपका सच हो जाए, कोई भी ड्रीम हो, अगर सच हो जाए तो आपको कितनी खुशी होगी। तो आपको बिल्कुल वही फीलिंग के साथ उस ड्रीम को लिखना है। तो वो क्या होगा कि वो ऑटोमेटिक आपके दिमाग में पिक्चर बनती चली जाएगी। सपोज कि मैं मुझे एक घर लेना है, अब वो घर का दरवाज़ा कैसा होगा, उसका किचन कैसा होगा, उसका बैल्कनी कैसा होगा, तो एक पिक्चर बनती चली जा रही है ना। तो एक्स वाई जेड सब कुछ उस ड्रीम के बारे में आपको पेपर पे लिखना है और जितनी बार उसको आप देखोगे उतनी बार आपका ड्रीम जो है रिपीट हो रहा है आपके मन में। तो ये विजुलाइज करने का सबसे इजी तरीका है, तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा फिर कमेंट बॉक्स में। Thank you.